हेलो दोस्तों, नमस्कार। Online physical education YouTube channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम लोग क्रिकेट से संबंधित महत्वपूर्ण वन लाइनर प्रश्नों को देखेंगे, जिसमें आज का पहला प्रश्न है, क्रिकेट का जन्मदाता कौन सा देश है? आंसर है इंग्लैंड। अगला प्रश्न है, विश्व क्रिकेट परिषद की स्थापना कब हुई? 1956 में। अगला प्रश्न देखते हैं, इंपीरियल क्रिकेट कॉन्फ्रेंस की स्थापना कब व कहाँ हुई? 1909 इंग्लैंड में। अगला प्रश्न, आईसीसी का मुख्यालय कहाँ स्थित है? अबू धाबी, सऊदी अरब में। अगला प्रश्न है, भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड की स्थापना कब हुई? आंसर है 1928 में। अगला प्रश्न, भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड के प्रथम अध्यक्ष थे आर आई गांट गोविल। अगला प्रश्न है, क्रिकेट को ओलंपिक में कब शामिल किया गया? आंसर है 1900 पेरिस ओलंपिक में। अगला प्रश्न, प्रथम विश्व कप क्रिकेट प्रतियोगिता पुरुष कब हुई? 1975 में। अगला प्रश्न, क्रिकेट में प्रथम अर्जुन पुरस्कार किसे दिया गया था? आंसर है सलीम दुर्रानी को। अगला प्रश्न देखते हैं, क्रिकेट में प्रथम द्रोणाचार्य पुरस्कार किसे दिया गया था? आंसर है देश प्रेम आज़ाद को। अगला प्रश्न, रणजी ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? आंसर है क्रिकेट से। पद्मा ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? आंसर क्रिकेट से। अगला प्रश्न, सी के नायडू ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? क्रिकेट से। अगला प्रश्न, कूच बिहार ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? क्रिकेट से। अगला प्रश्न, बीनू मांकड़ ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? आंसर है क्रिकेट से। विजय मार्चेंट ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? क्रिकेट से। अगला प्रश्न है, रोहिंटन बारिया ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? क्रिकेट से। अगला प्रश्न, बिज्जी ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? क्रिकेट से। अगला प्रश्न है, भारत के सबसे पुराने क्रिकेट क्लब को क्या कहते हैं? कलकत्ता क्लब। अगला प्रश्न देखते हैं, भारत के सबसे पुराने क्रिकेट क्लब की स्थापना कब हुई? आंसर है सत्रह सौ बानवे में। अगला प्रश्न, रणजी ट्रॉफी की शुरुआत कब हुई? 1934 में। अगला प्रश्न है, क्रिकेट में कितने नियम होते हैं? आंसर है बयालीस नियम। क्रिकेट गेंद का भार होता है एक सौ पचपन पॉइंट नौ से एक सौ तिरसठ ग्राम। क्रिकेट बैट की लंबाई होती है अड़तीस इंच। अगला प्रश्न देखते हैं, चौड़ाई होती है चार पॉइंट दो पाँच इंच। अगला प्रश्न है, क्रिकेट में स्टंप की लंबाई होती है अट्ठाईस इंच। अगला प्रश्न है, क्रिकेट में गिल्लियों की लंबाई होती है चार सही तीन बटा आठ इंच। अगला प्रश्न है, आठवें क्रम में जाकर लगातार दो शतक लगाने वाला पहला खिलाड़ी है हरभजन सिंह। अगला प्रश्न, क्रिकेट में गिल्लियों की मोटाई होती है एक पॉइंट तीन सेंटीमीटर। अगला प्रश्न है, क्रिकेट पिच की लंबाई होती है बीस पॉइंट बारह मीटर। अगला प्रट अगला प्रश्न है, क्रिकेट पिच की चौड़ाई होती है, आंसर है दस फुट। अगला प्रश्न है, क्रिकेट के अंदर बॉलिंग क्रीज की लंबाई होती है दो पॉइंट चार छः चार मीटर। अगला प्रश्न है, क्रिकेट खेल में पॉपिंग क्रीज की लंबाई गुणे चौड़ाई होती है। दोस्तों आंसर है छः फुट गुणे चार फुट। अगला प्रश्न है, क्रिकेट खेल में रिटर्निंग क्रीज की चौड़ाई होती है एक पॉइंट दो दो मीटर। अगला प्रश्न है, क्रिकेट टीम में कुल कितने खिलाड़ी होते हैं? आंसर है टोटल सोलह खिलाड़ी। अगला प्रश्न है, क्रिकेट में निर्णायकों की संख्या होती है? आंसर है छः निर्णायक। अगला प्रश्न है, वह कौन सा भारतीय खिलाड़ी है जिसने क्रिकेट व हॉकी में भारत का प्रतिनिधित्व किया? आंसर है एम जे गोपालन। अगला प्रश्न है, पाम ट्री हीटर के नाम से कौन सा क्रिकेट खिलाड़ी जाना जाता है? पाली उमरीगर को। अगला प्रश्न है, प्रथम महिला क्रिकेट अंपायर बनी अंजलि राजगोपाल। अगला प्रश्न है, भारत ने प्रथम एकदिवसीय अंतर्राष्ट्रीय मैच कब और कहाँ खेला? उन्नीस सौ चौहत्तर लॉर्ड्स मैदान में। अगला प्रश्न है, प्रथम भारतीय टेस्ट अंपायर थे डी के नायक और जे आर पटेल। अगला प्रश्न है, लिटिल मास्टर के नाम से जाना जाता है? आंसर है सुनील गावस्कर को। अगला प्रश्न, क्रिकेट का मूल नाम है क्लब बॉल। अगला प्रश्न है, सबसे कम उम्र में तीन हजार रन बनाने का रिकॉर्ड भारत के किस क्रिकेट खिलाड़ी के नाम है? आंसर है सचिन तेंदुलकर। अगला प्रश्न है, लॉर्ड्स किस खेल से संबंधित प्रमुख स्थान है? आंसर है क्रिकेट से। अगला प्रश्न है, फॉलो ऑन शब्द किस खेल से संबंधित है? आंसर है क्रिकेट से। अगला प्रश्न, प्रथम व द्वितीय विश्व कप में भारतीय क्रिकेट टीम के कप्तान थे एस वेंकट राघवन। अगला प्रश्न है, टेस्ट क्रिकेट में सबसे कम उम्र में उम्र में शतक बनाने का श्रेय मिला था? आंसर है मोहम्मद अशरफुल। अगला प्रश्न है, एक टेस्ट श्रृंखला में सर्वाधिक तीन दोहरे शतक बनाने का रिकॉर्ड किसके नाम है? आंसर है डॉन ब्रैडमैन।
अगला प्रश्न है, मूक बधिर क्रिकेट विश्व कप का पहला विजेता देश कौन है? आंसर है ऑस्ट्रेलिया। अगला प्रश्न है, ट्वेंटी ट्वेंटी विश्व कप क्रिकेट का पहला आयोजन किस देश में हुआ था? दोस्तों आंसर है दक्षिण अफ्रीका 2007 में। अगला प्रश्न है, नवंबर 2008 में सर्वाधिक एकदिवसीय अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट मैच खेलने वाला देश कौन बना? आंसर है भारत। अगला प्रश्न, आठवें विश्व कप क्रिकेट का विजेता देश कौन था? आंसर है ऑस्ट्रेलिया। अगला प्रश्न है, आठवें विश्व कप क्रिकेट के फाइनल में मैन ऑफ द मैच किसे घोषित किया गया? रिकी पोंटिंग को। अगला प्रश्न है, भारत के प्रथम क्रिकेट कप्तान थे सी के नायडू। अगला प्रश्न है, भारत में पहला टेस्ट मैच कहाँ खेला गया? आंसर है मुंबई में। अगला प्रश्न है, भारतीय क्रिकेट का भीष्म पितामह कहा जाता है? आंसर है सी के नायडू को। अगला प्रश्न, आठवें विश्व कप क्रिकेट का फाइनल मैच कब खेला गया? आंसर है 23 मार्च 2003 में। अगला प्रश्न देखते हैं, आठवें विश्व कप क्रिकेट का फाइनल कहाँ खेला गया था? जोहान्सबर्ग में। अगला प्रश्न है, मेलबोर्न क्रिकेट मैदान कब बना? अठारह में। और अगला प्रश्न है, विश्व कप क्रिकेट 2007 का शुभांकर क्या था? आंसर है मेलो। अगला प्रश्न, विश्व कप क्रिकेट 2011 का शुभांकर क्या था? स्टंपी। अगला प्रश्न है, विश्व कप क्रिकेट 2011 के निवेशक कौन हैं? रत्नाकर शेट्टी। अगला प्रश्न है, सर्वाधिक टेस्ट मैच खेलने का रिकॉर्ड किसका है? आंसर है सचिन तेंदुलकर। अगला प्रश्न, विश्व कप क्रिकेट 2003 का शुभांकर क्या था? आंसर है डेजलर। अगला प्रश्न है, टेस्ट क्रिकेट में भारतीय टीम द्वारा एक पारी में बनाया गया न्यूनतम स्कोर है? आंसर है बयालीस रन। अगला प्रश्न है, आईसीसी के पहले अंडर 19 विश्व कप क्रिकेट का आयोजन कब हुआ था? आंसर है 1988 में। अगला प्रश्न है, विश्व कप क्रिकेट 2007 की विजेता टीम को कितनी पुरस्कार राशि प्रदान की गई? बाईस पॉइंट चालीस लाख डॉलर। अगला प्रश्न है, क्रिकेट से संबंधित पुस्तक क्रिकेट माई स्टाइल के लेखक हैं? आंसर है कपिल देव। अगला प्रश्न है, नेत्रहीनों का पहला विश्व कप क्रिकेट किस देश की टीम ने जीता? आंसर है दक्षिण अफ्रीका ने। अगला प्रश्न है, CRICKET में पहला राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार किसे दिया गया? इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, सचिन तेंदुलकर को। अगला प्रश्न है, भारत के प्रथम वनडे कप्तान थे एस वेंकट राघवन। अगला प्रश्न है, CRICKET में प्रथम सेंचुरी किसने मारी? आंसर है लाला अमरनाथ ने। अगला प्रश्न, विश्व की प्रथम टेस्ट डबल में डबल सेंचुरी किसने बनाई? पॉली उमरीगर ने। अगला प्रश्न है, विश्व का प्रथम खिलाड़ी जिसने वनडे में दोहरा शतक बनाया? आंसर है सचिन तेंदुलकर। अगला प्रश्न है, टेस्ट मैच में सबसे अधिक विकेट लेने वाला खिलाड़ी है? आंसर है मुथैया मुरलीधरन। अगला प्रश्न है, भारत की ओर से वनडे में सबसे पहली हैट्रिक लगाने वाला खिलाड़ी है? आंसर है चेतन शर्मा। अगला प्रश्न है, टेस्ट की पहली हैट्रिक किस खिलाड़ी ने लगाई? आंसर है हरभजन सिंह। अगला प्रश्न है, टी ट्वेंटी विश्व कप CRICKET में एक ओवर में लगातार छः छक्के लगाने वाले खिलाड़ी हैं? आंसर है युवराज सिंह। अगला प्रश्न है, टी ट्वेंटी CRICKET स्पर्धा में सबसे पहले शतक किसके नाम है? दोस्तों क्रिस गेल के नाम। अगला प्रश्न है, सबसे पहले टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय CRICKET स्पर्धा में एक ओवर में लगातार छः छक्के लगाने का रिकॉर्ड किसके नाम है? आंसर है हर्शल गिब्स। अगला प्रश्न है, ऑस्ट्रेलिया इंग्लैंड एक दिवसीय मैच श्रृंखला को किस नाम से जाना जाता है? आंसर है टेक्सको ट्रॉफी। अगला प्रश्न है, दलीप ट्रॉफी की विजेता टीम को कौन सी ट्रॉफी प्रदान की जाती है? आंसर है दिवेचा ट्रॉफी। अगला प्रश्न है, सीमित सीमित ओवर की अंतर्क्षेत्रीय प्रतियोगिता को किस नाम से जाना जाता है? आंसर है देवधर ट्रॉफी के नाम से। अगला प्रश्न है, अंतर विश्वविद्यालय CRICKET प्रतियोगिता जीतने वाली टीम को कौन सी ट्रॉफी दी जाती है? आंसर है रोहिंटन बारिया ट्रॉफी। अगला प्रश्न है, 19 वर्ष से कम आयु के स्कूली लड़कों की सीमित ओवर की अंतरा अंतर क्षेत्रीय प्रतियोगिता की विजेता टीम को कौन सी ट्रॉफी प्रदान की जाती है? आंसर है कूच बिहार ट्रॉफी। अगला प्रश्न है, 19 वर्ष से कम आयु के लड़कों की सीमित ओवर की अंतर क्षेत्रीय प्रतियोगिता की उपविजेता टीम को कौन सी ट्रॉफी प्रदान की जाती है? आंसर है सुंदर ट्रॉफी। दोस्तों अगर प्रश्न अच्छे लगे तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, जब तक के लिए धन्यवाद।